नमस्कार, welcome you guys once again to this lecture of inorganic chemistry. Inorganic chemistry के लिए हम आपके लिए आज आपका लेक्चर नंबर फाइव लेकर आए हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, यूनिट फर्स्ट चल रही है आपकी hard and soft acids and bases, ठीक है, जिसमें आज हम हमारा लेक्चर नंबर फाइव और हो सकता है कि यही आखिरी लेक्चर हो, इसी में हम सब कुछ ख़त्म कर दें, क्योंकि जो मेन चीज़ है इस इस चैप्टर की वो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। जो अब तक पढ़ चुके हैं पिछले चार लेक्चर्स में वही इंपॉर्टेंट है और इससे ज़्यादा इस चैप्टर के अंदर कुछ है नहीं, ठीक है। जो भी क्वेश्चंस आएंगे वो इन्हीं टॉपिक्स जो आपको करा चुके हैं उन्हीं से आएंगे, ठीक है। तो आज हम क्या देखने वाले हैं, हमने अब तक क्या-क्या देखा है, हमने हार्ड एंड सॉफ्ट का क्लासिफिकेशन देखा, हार्ड एंड सॉफ्ट के करेक्टर्स देखे क्या होते हैं, फिर हमने देखा HSAB theory क्या थी पियर्सन की, फिर हमने देखा उसके HSAB के एप्लीकेशंस क्या हैं, बहुत बहुत सारे एप्लीकेशंस देखे, ठीक है। और पांचवा हमने क्या देखा, सिम्बायोसिस देखा, ठीक है। और यही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो इस यूनिट से आएंगी और यहीं से आपको क्वेश्चन पुटअप होगा, ठीक है। आज तो हम क्या देखने वाले हैं कि HSAB theory तो दी पियर्सन ने, लेकिन ये कोई एक्सपेरिमेंटल थ्योरी तो नहीं थी, ये तो केवल एक क्या था, एक ऑब्जर्वेशन थी, ठीक है, एक प्रेक्षण था उनका, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे रिएक्शंस को ऑब्जर्व किया, उन्होंने देखा कि जितने भी रिएक्शंस हैं जो स्थायी उत्पाद बनते हैं उसमें एक ट्रेंड देखा उन्होंने। क्या ट्रेंड देखा कि हार्ड जो है वो हार्ड से जुड़ रहा है, सॉफ्ट जो है वो सॉफ्ट से जुड़ रहा है। तो इसी ट्रेंड को उन्होंने जब बहुत सारे रिएक्शंस में देखा तो उनको लगा कि ये जो बहुत सारे रिएक्शंस में दिखाई दे रहा है इसका मतलब कुछ तो चीज़ है ये, तो और इसी को उन्होंने सिद्धांत बनाकर दे दिया कि, और ऐसे ही नहीं कि अचानक से दे दिया, इन्होंने थाउजेंड्स ऑफ रिएक्शन स्टडी की होंगी, कुछ ना कुछ स्टडी की होगी इसके पीछे, तो इन्होंने अपना HSAB का सिद्धांत दिया, ठीक है। आज हम जो पढ़ने वाले हैं वो थ्योरीज पढ़ने वाले हैं, उन सिद्धांतों को पढ़ने वाले हैं जो HSAB को एक्सप्लेन करती हैं। HSAB को एक्सप्लेन करती हैं मतलब कि जो HSAB का समर्थन करती हैं, जो उसको सही ठहराती हैं, क्योंकि वो तो एक्सपेरिमेंटल नहीं थी, तो अब इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूव भी तो करना पड़ेगा। तो कुछ साइंटिस्ट हैं जिन्होंने अपने सिद्धांत दिए HSAB को प्रूव करने के लिए। तो हमको जो सिद्धांत पढ़ने हैं वो तीन सिद्धांत पढ़ेंगे हम, पाई बंध सिद्धांत, इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत और तीसरा है ड्रेगोवैलेंट सिद्धांत, ठीक है। तो इन तीनों सिद्धांतों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। छोटे-छोटे सिद्धांत हैं, इनमें बहुत ज़्यादा कुछ इतना है नहीं समझने को, तो आइए देखते हैं, शुरू करते हैं। तो शुरू करते हैं। तो हम लिख सकते हैं HSAB, HSAB धारणा के प्रमुख सिद्धांत, प्रमुख सिद्धांत निम्नलिखित हैं। हम बोल रहे हैं प्रमुख सिद्धांत, इसका मतलब कई सारे सिद्धांत हैं जिसमें से जो मेजर हैं, जो मेजरली पढ़े जाते हैं उनको हम पढ़ने वाले हैं, हर एक सिद्धांत को नहीं पढ़ेंगे। तो जो प्रमुख सिद्धांत जो हम मेजरली इसके लिए पढ़ते हैं कौन-कौन से हैं भाई, वो हैं, पहला तो है आपको जो पढ़ना है वो है इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत, इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत। दूसरा है पाई बंध सिद्धांत, और तीसरा है ड्रैगो वैलेंट सिद्धांत। ठीक है, ये थ्री थ्योरीज पढ़नी है आपको, इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत, पाई बंध सिद्धांत और तीसरा क्या आंसर है, ड्रेगो वेलेंट सिद्धांत। तो शुरुआत करेंगे हम कहाँ से, इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत से। तो हम शुरुआत करेंगे हमारे इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत से। क्या है भाई इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत? तो ये जो इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत है ये बताता है, यहाँ पर जो हमने इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी पढ़नी है, हमको इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत पढ़ना है, ये क्या बताता है? तो ये सिद्धांत बताता है कि जो कठोर होते हैं, जो कठोर और कठोर के बीच में रिएक्शंस होती है वो क्यों होती है। तो इसके अकॉर्डिंग कठोर और कठोर इसलिए रिएक्ट करते हैं क्योंकि उनके बीच में आयनिक बॉन्ड बनता है। आयनिक बॉन्ड क्यों बनता है? अगर आपको कठोर के करेक्टर्स याद हो तो मैंने बताया था उनके, जो कठोर अम्ल की बात करूं तो उनका साइज़ छोटा होता है ग्राही परमाणु का, उन पर आवेश क्या होता है, धनात्मक आवेश <coughs> उच्च होता है। तो कठोर वो होते हैं जिन पर धनात्मक आवेश उच्च होता है, जिनका साइज़ स्मॉल होता है। तो अगर साइज़ स्मॉल है, साइज़ छोटा है और इस पर आवेश है मान लो प्लस थ्री, तो साइज़ छोटा, आवेश घनत्व बहुत ज़्यादा, और जब आवेश घनत्व बहुत ज़्यादा होगा तो इसका मतलब इसका आकर्षण बल, इसकी जो अट्रैक्शन पावर होगी वो बहुत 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 ज़्यादा होगी। और जहाँ पर अट्रैक्शन पावर ज़्यादा होगी वहाँ पर कौन सा बॉन्ड बनेगा, आयनिक बॉन्ड बनेगा, क्योंकि आयंस होंगे जिस पर प्रबल धनात्मक मतलब उच्च धनात्मक आवेश होगा, ठीक है। और ऐसे ही कठोर क्षार क्या होते हैं, कठोर क्षार में भी जो दाता परमाणु होता है उसका आकार कैसा होता है, छोटा होता है, ठीक है। धनात्मक ऋणात्मक आवेश कैसा होता है, निम्न होता है, लेकिन उसकी विद्युत ऋणात्मकता क्या होती है, उच्च होती है, है ना। विद्युत ऋणात्मकता क्या होती है, उच्च होती है। जैसे फ्लोरीन ले लें, ठीक है, तो फ्लोरीन ले लिया तो फ्लोरीन प्रबल विद्युत ऋणात्मक है, बहुत ज़्यादा कठोर है, तो क्या करेगा, ये भी कठोर ये भी कठोर, तो कठोर कठोर को अट्रैक्ट करेगा, ठीक है। और कौन सी बॉन्डिंग होगी यहाँ पर, ये प्रबल विद्युत धनात्मक और ये प्रबल विद्युत ऋणात्मक, तो एक विद्युत धनात्मक और एक विद्युत ऋणात्मक के बीच कौन सा बॉन्ड बनता है, आयनिक बॉन्ड। तो इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है, इनके बीच में क्या होती है, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल होता है प्रबल, जिसकी वजह से इनके बीच जो बॉन्ड बनता है वो कैसा होता है, आयनिक। तो इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत यही कहता है कि कठोर और कठोर के बीच जो बॉन्ड बनता है वो एक्चुअली कौन सी नेचर का होता है, आयनिक नेचर का होता है, है ना। तो हम कह सकते हैं जहाँ पर साइज स्मॉल होगा, ठीक है, एक ए है एक बी है, ये कठोर क्या है, अम्ल है, और ये क्या है हमारा कठोर क्षार है, ठीक है। इस पर नेगेटिव चार्ज होगा, इस पर पॉजिटिव चार्ज होगा, तो इनके बीच में क्या लगता है, प्रबल स्थिर वैद्युत आकर्षण बल। तो इनके बीच में जो बॉन्डिंग होगी वो कौन सी होती है, वो होती है आयनिक बॉन्डिंग। क्या होती है, आयनिक बॉन्डिंग। इनके विपरीत अगर हम मृदु की बात करें, सॉफ्ट की बात करें, ठीक है, तो उनका साइज क्या होता है भाई, बड़ा होता है, और बड़ा होगा तो ऑर्बिटल्स का साइज भी क्या होगा, बड़ा होगा, है ना। धन, जो धनायन होंगे यानी कि जो अम्ल होंगे, एसिड्स होंगे, उसमें ग्राही परमाणु का आकार क्या होता है? बड़ा होता है। चार्ज क्या होता है? कम होता है। साइज बड़ा है, चार्ज कम है, तो आकर्षण बल क्या होगा? कम होगा, है ना, आकर्षण बल कम होगा। ऐसे ही अगर हम बात करें लिगेंड की, जो क्षार होंगे भी वो भी कैसे होते हैं? बड़े साइज के होते हैं। ऋणात्मक आवेश की बात करें तो उच्च ऋणात्मक आवेश, तो इसका भी साइज बड़ा होगा। और इनके साइज बड़े होने की वजह से ये आपस में क्या कर लेते हैं? ओवरलैपिंग कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं? ओवरलैपिंग। और जहाँ पर ओवरलैपिंग होती है, जहाँ पर भी अतिव्यापन होता है, क्योंकि ये साइज में बड़े हैं तो ये आसानी से ओवरलैप कर सकते हैं। यहाँ लोब्स के साइज छोटे थे क्योंकि आकार छोटा है, तो यहाँ पर ओवरलैपिंग नहीं हो सकती, इसलिए आयनिक बॉन्डिंग होती है। और यहाँ पर आसानी से ओवरलैपिंग हो सकती है। और जहाँ पर भी ओवरलैपिंग होती है, अतिव्यापन होता है, वहाँ जो बंध बनता है वो बनता है सह संयोजक। कौन सी नेचर का बनता है? सह संयोजक। ठीक है, तो यही इन्होंने बताया इस सिद्धांत के अंतर्गत कि जो कठोर कठोर है उनके बीच में बॉन्डिंग आयनिक होती है, और जो मृदु मृदु है उनके बीच में बॉन्डिंग कैसी होती है? सह संयोजक। ठीक है, तो हम यहाँ लिख सकते हैं, लिख सकते हैं हम यहाँ कि इस सिद्धांत के अनुसार, इस सिद्धांत के अनुसार कठोर व कठोर के मध्य, कठोर व कठोर के मध्य पारस्परिक क्रिया द्वारा, कठोर व कठोर के मध्य किसके द्वारा? पारस्परिक क्रिया द्वारा, या पारस्परिक क्रिया क्या करती है? पारस्परिक क्रिया किसका निर्माण करती है? आयनिक बंध का निर्माण करती है। यानी इसके बीच में जो बॉन्ड बनता है वो कौन सा होता है? आयनिक। तो इसका मतलब इस सिद्धांत के अनुसार कठोर कठोर के मध्य जो पारस्परिक क्रिया होगी उससे कौन से बॉन्ड का निर्माण होगा? आयनिक, जैसा कि आपको अभी बताया। और ऐसे ही जो क्या कहते हैं मृदु मृदु के बीच क्रिया होगी उसका उससे कौन सा बॉन्ड बनेगा? सहसंयोजक बंध। तो हम लिख सकते हैं इसी प्रकार मृदु मृदु के मध्य पारस्परिक क्रिया द्वारा, पारस्परिक क्रिया द्वारा सह संयोजक बंध का निर्माण होता है। ठीक है, इतना सा है ये सिद्धांत, इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत केवल इतना सा है कि कठोर कठोर के मध्य जो पारस्परिक क्रिया होती है उससे जो बॉन्ड बनता है वो आयनिक बॉन्ड होता है, और जबकि मृदु मृदु के मध्य जो पारस्परिक क्रिया होती है उससे जो बॉन्ड बनता है वो कैसा बंध बनता है? सहसंयोजक बंध बनता है।
ठीक है, तो क्यों बनता है हम यहाँ लिख सकते हैं भाई, क्यों बनता है भाई कि छोटे आकार, आकार छोटा होगा तथा उच्च आवेश, आवेश उच्च होगा। ठीक है, तो कठोर अम्ल आवेश के कारण, छोटे आकार तथा उच्च आवेश के कारण कठोर अम्ल कठोर क्षार के साथ आयनिक बॉन्ड बनाते हैं, आयनिक बॉन्ड बनाते हैं। ठीक है, जबकि बड़े आकार तथा निम्न धनात्मक आवेश के कारण मृदु अम्ल तथा मृदु क्षार सहसंयोजक, सहसंयोजक बंध बनाते हैं, बंध बनाते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ दिखा सकते हैं ए छोटा साइज है, पॉजिटिव चार्ज है, चार्ज हाई है, बी स्मॉल साइज है, नेगेटिव चार्ज लोअर है, तो इनके बीच में जो बॉन्ड बनेगा वो कौन सा होगा, आयनिक। कौन सा होगा, आयनिक। वहीं अगर बड़ा साइज है यानी कि मृदु है, ये कैसा है, हार्ड, और ये भी कैसा है, हार्ड। हार्ड एसिड है, ये पॉजिटिव चार्ज है तो एसिड, और ये हार्ड क्या है, बेस है। जबकि हम यहाँ बात करें इसका साइज बड़ा है तो ये soft एसिड है, क्या है, soft एसिड, और बी होगा हमारे पास सॉफ्ट बेस, क्या है ये, सॉफ्ट बेस, इसका भी साइज बड़ा है तो ये क्या करता है, अतिव्यापन करता है, इसलिए जो बंध बनता है वो कौन सा होता है, सह संयोजक होता है भाई। नोट कीजिए जल्दी से, नोट कीजिए भाई जल्दी से, फिर आगे चलते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं, अभी इसी में चल रहे हैं हम, आगे देखते हैं। तो ये जो कठोर और मृदु हैं इनके बीच में संबंध को स्पष्ट करने के लिए, ठीक है, इनके संबंध को निरूपित करने के लिए एक साइंटिस्ट थे माइसोनो। कौन से थे, माइसोनो तथा उनके साथियों ने, माइसोनो तथा उनके साथियों ने कठोर व मृदु के मध्य कठोर व मृदु के मध्य एक रिलेशन दिया है ना, कठोर व, ऐसे लिखो, कठोरता व मृदुता के मध्य एक संबंध निरूपित करने के लिए करने के लिए निम्न समीकरण प्रस्तुत किया। किसने किया? यही इसी थ्योरी को आगे ले जाने के लिए, और ये बताया था कि आयनिक करैक्टर होते हैं कठोर कठोर के बीच में और मृदु मृदु के बीच में सहसंयोजक करैक्टर होते हैं। तो इसी कठोरता और मृदुता में एक संबंध बनाने के लिए, एक रिलेशन बनाने के लिए इन्होंने क्या दिया, एक समीकरण प्रस्तुत किया। ठीक है, क्या था भाई वो समीकरण? इन्होंने समीकरण दिया पी की पावर के बराबर, इस ये क्या होता है, ये बिल्कुल वैसे ही जैसे आप पीएच का फॉर्मूला लिखते हैं। पीएच का फॉर्मूला क्या होता है भाई, माइनस लॉग एच प्लस, यही तो होता है पीएच का फॉर्मूला। तो यहाँ पर क्या है, पी के है, तो पी के क्या होता है इसका मतलब माइनस लॉग के, है ना। तो पी के क्या होगा, माइनस लॉग के, जैसे पीएच क्या होता है माइनस लॉग एच, उसी तरह से इसको रखा तो पी के लिखो या पी के की जगह पर क्या लिखो, माइनस लॉग के लिखो। ठीक है, इसका एक रिलेशन होता है माइनस लॉग के का, क्या होता है, A X plus B Y plus C, ये एक रिलेशन दिया है इन्होंने। ठीक है, एक रिलेशन दिया, पी के बराबर क्या, पी के क्या होता है माइनस लॉग के, और इसकी वैल्यू हम कैसे निकाल सकते हैं कि A X plus B Y plus C, जहां पर के क्या है भाई, के क्या है, तो ये जो के होता है ये एक नियतांक है, वियोजन नियतांक है। किसका वियोजन नियतांक भाई, अम्ल क्षार उत्पाद का वियोजन नियतांक। के क्या है यहाँ पर, अम्ल क्षार उत्पाद का वियोजन नियतांक। जैसे आपने देखा होगा ना, कोई एच एक्स होता है, जब ये टूटता है एच प्लस, तो इस तरह से लिखते हैं H plus plus K minus, तो इसके लिए एक यहाँ पर कांस्टेंट होता है के, तो के बराबर क्या होता है, एच प्लस की कंसंट्रेशन, के माइनस की कंसंट्रेशन अपॉन एच एक्स की कंसंट्रेशन, इस तरह से कुछ वैल्यू निकालते हैं ना, तो वही है यहाँ पर के, ठीक है, वही नियतांक है यहाँ पर के। तो के क्या है, अम्ल क्षार उत्पाद का वियोजन नियतांक। ठीक है, यहाँ पर एक्स और वाई क्या है भाई, कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई लिखा हुआ है, ये एक्स और वाई क्या है, तो ये जो एक्स और वाई है ये है धातु आयनों के नियतांक, क्योंकि दो चीज होंगी, एक धातु आयन होगा जो कि अम्ल कहलाता है और एक क्या होगा लिगेंड होगा जो कि क्या कहलाता है क्षार, तो उसी के क्या है नियतांक। तो एक्स और वाई क्या है, धातु आयन यानी कि अम्लों के नियतांक हैं। किसके नियतांक हैं? अम्लों के नियतांक हैं, ठीक है। ए तथा बी क्या है भाई? यहाँ पर ए बी भी तो है, ए बी क्या है? तो जब ये धातु आयनों के हैं तो ये किसके होंगे? लिगेंडों के, है ना। और लिगेंड क्या होते हैं भाई हमारे? क्षार होते हैं। तो लिगेंडों के क्या है ये? नियतांक, कांस्टेंट हैं। कुछ कांस्टेंट वैल्यूज हैं जो धातु आयनों के लिए और लिगेंडों के लिए ली गई हैं। अब ये कांस्टेंट वैल्यूज तुमको कैसे पता चली? ये एक्सपेरिमेंटल वैल्यूज हैं, ठीक है। इसमें आप तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है, ये तो एक्सपेरिमेंट से प्राप्त हैं, फिक्स हैं ये वैल्यूज, ठीक है। तो एक फॉर्मूला दिया है इन्होंने, और जहाँ पर सी क्या है? सी एक कांस्टेंट है, क्या है? एक लिगेंड नियतांक है, लिगेंड नियतांक है किसके लिए? पीके के मानों को समायोजित करने के लिए। अगर हमको पीके के मान समायोजित करने तो एक कांस्टेंट लेना पड़ता है सी, जो कि क्या है? एक लिगेंड नियतांक है। तो एक रिलेशन दिया इन्होंने, ठीक है। और इन्होंने पाया कि जो जब ये रिलेशन दिया इन्होंने, तो इन्होंने पाया, क्या पाया भाई इन्होंने? कुछ ऑब्जर्वेशन की, कुछ ऑब्जर्व किया, जब ये रिलेशन दिया, जब ये एक्सपेरिमेंट किया, तो ये पाया कि कठोर अम्लों के लिए, जो भी हमारे कठोर अम्ल होते हैं उनके लिए, कठोर अम्लों के लिए Y का मान, जो कठोर अम्ल होते हैं, Hard acids होते हैं, जिनका साइज छोटा होता है, जिनके चार्ज बहुत ज़्यादा होते हैं, उनके लिए Y का मान जो होता है वो 2.8 से कम प्राप्त होता है, से कम प्राप्त होता है। जबकि जबकि मृदु अम्लों के लिए, मृदु अम्लों के लिए, मृदु अम्लों के लिए Y का मान 3.2 से अधिक अधिक प्राप्त होता है, ठीक है। इसका मतलब जो कुछ भी 2.8 और 3.2 के बीच में होगा वो क्या होंगे? सीमावर्ती। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि सीमावर्ती अम्लों के लिए Y का मान 2.8 से 3.2 के मध्य होता है, के मध्य होता है। तो ये इन्होंने ऑब्जर्वेशन पाई, उन्होंने जब ऑब्जर्व किया कि जो y का वैल्यूज़ है वो किसको बताती है, वो बताती है कि कितना कठोर होगा। अगर y का मान 2.8 से कम प्राप्त हो रहा है, अगर जो भी आपको y की वैल्यू दे गई है, ठीक है, अगर वो वैल्यू 2.8 से कम है तो कम होगी, इसका मतलब वो कैसा होगा, वो होगा कठोर। जो धातु आयन होगा वो कैसा होगा, कठोर होगा। लेकिन अगर वैल्यू 3.2 से ज़्यादा है तो वो कैसा होगा, मृदु होगा। या फिर 2.8 से 3.2 के बीच में है तो वो कैसा होगा, सीमावर्ती होगा। कैसा होगा भाई, सीमावर्ती होगा। नोट कीजिए जल्दी से, आगे चलते हैं।
ये तो अभी हम धातु आयनों के लिए देख रहे हैं, फिर लिगेंडों को कैसे रिलेट करेंगे, इतना नोट कीजिए। ये सारी एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन है, आपको इसमें कुछ करना नहीं है क्योंकि आप कर नहीं सकते, आप एक्सपेरिमेंट तो करेंगे नहीं क्लास में बैठ के। तो जो इन्होंने एक्सपेरिमेंट की, ऑब्जर्वेशन दी, वही है, ठीक है। तो जो वाई का मान है वो किसके लिए निकालते हैं, अम्लों को ही बताते हैं। अम्लों के लिए मतलब धातु आयनों की कठोरता और मृदुता को बताता है। तो लिगेंडों की मृदुता और कठोरता कौन बताएगा, तो लिगेंडों की मृदुता और कठोरता के लिए कौन होगा, जैसे ए और बी दो कांस्टेंट थे, तो जैसे एक्स और वाई में से वाई यूज हुआ था कठोरता और मृदुता के लिए अम्लों की, तो लिगेंडों के लिए ए और बी में से कौन यूज होगा, बी होगा। तो हम यहाँ लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं कि लिगेंडों के लिए बी के मान में वृद्धि होने पर, वृद्धि होने पर मृदुता में वृद्धि होती है। यानी कि बी की वैल्यू लिगेंडों के लिए हम क्या देखते हैं, बी की वैल्यू। जब अगर हम अम्लों की बात करेंगे, अम्लों की बात करते हैं, एक्स और वाई दो कांस्टेंट दिए थे अम्लों के लिए, तो जब हम लोग कठोरता और मृदुता की बात करते हैं तो हम किसकी बात करते हैं, वाई की वैल्यू देखते हैं, ठीक है। जब हम लिगेंडों की कठोरता और मृदुता की बात करेंगे तो ए और बी में से हम किसको देखेंगे, बी को देखेंगे। बी की वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी मृदुता उतनी ही ज़्यादा होगी, बी की वैल्यू जितनी कम होगी कठोरता उतनी ही कम होगी। तो एक्स और वाई अम्ल और क्षारों की जो उनकी कठोरता और मृदुता होती है उसको कौन रिप्रेजेंट करते हैं, एक तो वाई, अम्लों के लिए वाई और क्षारों के लिए कौन करता है, बी। तो फिर एक्स और ए का काम क्या है, ठीक है, तो फिर एक्स और ए का काम क्या है, तो जो एक्स है, एक्स है वो एक्स धातु आयनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यानी कि विद्युत ऋणात्मकता से संबंधित होता है। यहाँ पर एक्स किससे संबंधित होता है, विद्युत ऋणात्मकता, धातु आयनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी विद्युत ऋणात्मकता से संबंधित होता है, ठीक है। और अगर बी ए की बात करें, विद्युत ऋणात्मकता से संबंधित है। इसी प्रकार, इसी प्रकार ए क्षारों की, ए किसको प्रदर्शित करता है, क्षारों की प्रबलता को सूचित करता है।
करता है, है ना। तो यहाँ पर जो हमने जितने भी कांस्टेंट लिए थे एक्स, वाई, ए, बी, सबका अपना एक रोल है। एक्स क्या बताता है कि जो धातु आयन हमने लिया है वो कितना विद्युत ऋणात्मक है, ठीक है, जितना ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक होगा उतना ही ज़्यादा कठोर होगा। वाई की वैल्यू हमें क्या बताती है, कठोरता और मृदुता। वाई की वैल्यू जितनी कम होगी 2.8 से उतना ही कठोर, जितनी ज़्यादा होगी 3.2 से उतना ही ज़्यादा मृदु, और इनके बीच में होगी तो क्या होते हैं, सीमावर्ती। ऐसे ही बी, बी की वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी उतना ही मृदु होगा, जितनी कम होगी उतना ही कठोर होगा। और ए क्या बताता है, प्रबलता को, ठीक है। और प्रबलता अलग चीज़ होती है, प्रबलता को आप कभी भी कठोरता और मृदुता से मत जोड़िएगा, ये हम बाद में पढ़ेंगे कि प्रबलता अलग क्यों होती है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि कोई कठोर हो लेकिन वो प्रबल ना हो, है ना। तो प्रबलता और कठोरता दो अलग अलग चीज़ें, इनको जोड़ेंगे नहीं। तो ये जो आपने पढ़ा ये पूरा का पूरा सिद्धांत है इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत, ठीक है। अब हम देखेंगे इसका नेक्स्ट सिद्धांत, सेकंड थ्योरी देखेंगे, जो कि है हमारी पाई बंध थ्योरी, यानी कि पाई बॉन्ड थ्योरी, पाई बंध सिद्धांत, ठीक है। अभी जो हमने इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत पढ़ा था वो दोनों तरह के बॉन्ड, दोनों तरह की रिएक्शंस की व्याख्या करता था, कठोर कठोर की भी और मृदु मृदु की। जबकि ये पाई बॉन्डिंग थ्योरी जो है ये कठोर कठोर के बीच जो रिएक्शंस होते हैं उनकी व्याख्या नहीं करती, ये केवल किसकी व्याख्या करती है, मृदु और मृदु के बीच में, कि जो मृदु और मृदु की रिएक्शन हो रही है तो वो क्यों हो रही है, केवल उनकी व्याख्या करती है। जबकि ये भी मानती है कि कठोर और कठोर के बीच जो रिएक्शंस होती है वो आयनिक होती है, तो इसलिए उस पर ये इसने ज़्यादा जोर दिया नहीं, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉनिक सिद्धांत ने कहा वो इसने मान लिया कि हाँ भाई कठोर कठोर के बीच जो रिएक्शंस होगी वो आयनिक बॉन्ड बनता है उनके बीच में, ठीक है, आयनिक नेचर की होती है। लेकिन इन्होंने जो मृदु मृदु के बीच जो रिएक्शंस होती हैं उस पर ज़्यादा ध्यान दिया, उस पर एक्सपेरिमेंट किया। तो इसी आधार पर इन्होंने क्या दिया, पाई बॉन्ड सिद्धांत दिया। किसने दिया था भाई, कौन से साइंटिस्ट थे, तो ये जो सिद्धांत था जे चैट ने दिया था। यहाँ हम लिख सकते हैं साइंटिस्ट थे भाई जे चैट, उन्होंने दिया था। इस सिद्धांत के अनुसार किसने दिया था भाई, जे चैट ने दिया था। तो इस सिद्धांत के अनुसार क्या है भाई, कि इस सिद्धांत के अनुसार क्या कहता है भाई ये सिद्धांत, हम पहले भी देख चुके हैं ये पाई बॉन्डिंग, अगर आपको सेकंड ईयर का याद हो तो जब आपको वो पढ़ाया था, क्या कहते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, उसमें पश्च पाई बंधन का सिद्धांत था, ठीक है, वहाँ हम ये पढ़ चुके हैं ऑलरेडी। तो क्या होता है, पाई बॉन्डिंग करते हैं कि जैसे कोई कॉम्प्लेक्स बन रहा है, ठीक है, कोई कॉम्प्लेक्स बन रहा है, मान लो ये बन रहा है, कुछ ऐसा कुछ कॉम्प्लेक्स बन रहा है, अम्ल और क्षार रिएक्ट कर रहे हैं और ये कुछ कॉम्प्लेक्स बना सी ओ सी एन का होल सिक्स थ्री माइनस, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है कि पहले लिगेंड, धातु आयन के पास इलेक्ट्रॉनों की कमी है क्योंकि धातु तो क्या है प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था में, ठीक है, अम्ल है, इसका काम तो क्या है इलेक्ट्रॉनों को लेना। जब लिगेंड इसको इलेक्ट्रॉन देंगे, ठीक है, तो इस पर कैसा चार्ज आएगा, जब कोई इलेक्ट्रॉन लेता है तो उस पर क्या चार्ज कैसा आता है, नेगेटिव चार्ज, है ना। तो जब लिगेंड मेटल को इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं तो मेटल पर कैसा चार्ज आ जाता है, नेगेटिव चार्ज आ जाता है। और क्या कोई भी धातु नेगेटिव चार्ज को बर्दाश्त कर सकता है? नहीं कर सकता। तो कोई भी धातु जो होता है वो नेगेटिव चार्ज को ज़्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं कर सकता, वो तुरंत चाहता है कि मुझे इस नेगेटिव चार्ज से जल्द से जल्द छुटकारा मिल जाए। तो उस छुटकारे के लिए वो क्या करता है, पश्च पाई बंधन करता है। यानी क्या करता है कि इसके पास जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनको वापस से डोनेट करता है। एक बार तो लिगेंड जो होगा, सबसे पहले कौन करता है, लिगेंड के पास इलेक्ट्रॉन होते हैं, सबसे पहले तो लिगेंड दान करता है मेटल को, ठीक है, अपने इलेक्ट्रॉन। जैसे ही मेटल को इलेक्ट्रॉन दान करेगा इस पर क्या चार्ज आ जाता है, नेगेटिव चार्ज आ जाता है, ठीक है। अब धातु नेगेटिव चार्ज को होल्ड तो कर नहीं सकता, तो इस नेगेटिव चार्ज को कम करने के लिए ये क्या करता है, बैक पाई बॉन्डिंग करता है, यानी दोबारा से इलेक्ट्रॉन देता है किसको, लिगेंड को, ठीक है। तो कहाँ से देगा इलेक्ट्रॉन, अब मेटल की सारी कक्षक तो खाली नहीं होंगी, कुछ तो कक्षक होंगी डी ऑर्बिटल जिनमें इलेक्ट्रॉन मौजूद होंगे, तो ये अपने भरे हुए डी कक्षकों से, कहाँ से, भरे हुए डी कक्षकों से, तो मेटल के खाली डी कक्षकों में, सॉरी लिगेंड के, मेटल क्या करता है, सबसे पहले तो लिगेंड ने दिए मेटल को इलेक्ट्रॉन, और कौन सा बॉन्ड बनाया, सिग्मा बॉन्ड बनाया, ठीक है। लेकिन जैसे ही मेटल ने इलेक्ट्रॉन लिए, अब मेटल पर कैसा चार्ज आ गया, डेल्टा नेगेटिव चार्ज आ गया। अब मेटल पे नेगेटिव चार्ज बर्दाश्त होता नहीं है, ये तुरंत उससे छुटकारा पाना चाहेगा। तो क्या करता है कि मेटल अपने भरे हुए डी कक्षकों से, जो इसके भरे हुए डी ऑर्बिटल होते हैं, उनसे वापस इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है, किसको, लिगेंड को। अब लिगेंड को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करेगा तो लिगेंड के पास जगह भी तो होनी चाहिए इलेक्ट्रॉन लेने की। अगर लिगेंड के पास वही जगह ही नहीं है तो लेगा कहाँ पर, है ना। मेटल कितनी भी कोशिश करे लिगेंड लेगा ही नहीं। क्यों नहीं लेगा भाई, उसके पास जगह ही नहीं है। तो जगह कब होती है, जब लिगेंड के पास क्या हो, या तो खाली डी कक्षक हो, या तो खाली क्या हो, डी कक्षक मौजूद हो, ठीक है, या तो फिर खाली क्या मौजूद हो, पाई स्टार कक्षक मौजूद हो, या तो फिर खाली क्या मौजूद हो, खाली सिग्मा स्टार कक्षक मौजूद हो, ठीक है। तो लिगेंड ऐसा होना चाहिए जिसके पास या तो खाली पाई स्टार कक्षक है, या तो डी कक्षक है, या तो सिग्मा कक्षक है। तो हमने जो अभी यहाँ पर लिगेंड लिया है, मेटल के पास भरी हुई डी कक्षक है, और लिगेंड लिया है, इसमें भी देख रहे हैं हम चार लोब हैं, और चार लोब वाली कौन होती है, डी कक्षक, यानी कि लिगेंड के पास भी क्या है, खाली डी कक्षक है। तो मेटल क्या करेगा, नेगेटिव चार्ज को कम करने के लिए अपने भरे हुए डी कक्षकों से इसके खाली डी कक्षकों में वापस से इलेक्ट्रॉन भेजेगा, ठीक है। और मेटल और लिगेंड के बीच में क्या बन जाएगा, एक पाई बॉन्ड जैसा कुछ बन जाएगा। पहले लिगेंड ने दिए सिग्मा बॉन्ड बनाया, फिर मेटल ने दिए कौन सा बनाया, पाई बॉन्ड बनाया। इसी को क्या बोलते हैं, बैक पाई बॉन्डिंग। तो इन्होंने क्या कहा ये सिद्धांत तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। तो इन्होंने इसमें ऐसा क्या खास जोड़ा? इन्होंने ये जोड़ा कि जो मृदु अम्ल होते हैं, ठीक है, जो मृदु अम्ल होते हैं, क्योंकि उनका साइज बड़ा होता है, पॉजिटिव चार्ज कम है, इसलिए उनके इलेक्ट्रॉनों पर अट्रैक्शन क्या होता है, कम होता है, है ना। तो क्या होता है कि जो मृदु अम्ल होते हैं उनके इलेक्ट्रॉनों पर अट्रैक्शन बल कम होता है, इसकी वजह से वो जो इलेक्ट्रॉन होते हैं लूजली हेल्ड होते हैं। लूजली हेल्ड मतलब बहुत ढीले बंधे हुए होते हैं। तो इसीलिए मेटल क्या करता है, आसानी से उनको लिगेंड के खाली कक्षकों में ट्रांसफर कर देता है और किसका निर्माण करता है, पाई बॉन्ड का निर्माण करता है। तो इस तरह से जो हमारे मेटल और कठोर सॉरी मृदु और मृदु के बीच में बॉन्डिंग होती है वो यहाँ पर भी कैसी दिखाई देती है, सहसंयोजक बॉन्डिंग दिखाई देती है, लेकिन वो कैसी है, बैक पाई टाइप की है, ठीक है, बैक पाई बॉन्डिंग हो रही है वहाँ पर, पाई बॉन्ड बन रहा है वहाँ पर, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं हम पाई बॉन्डिंग थ्योरी। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि इस सिद्धांत के अनुसार, यहाँ लिख सकते हैं, इस सिद्धांत के अनुसार मृदु अम्लों पर शिथिल बंध युक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। कौन होते हैं? शिथिल बंध युक्त यानी लूजली हेल्ड, ऐसे इलेक्ट्रॉन जिन पर ज़्यादा आकर्षण बल नहीं है, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन होते हैं, ये इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए इसलिए ये उपयुक्त, सभी के साथ तो नहीं बनाएंगे, केवल उपयुक्त क्षार। उपयुक्त कौन होंगे? वो जिनके पास खाली डी कक्षक होंगी, पाई स्टार कक्षक होंगी, उनके साथ। इसलिए ये उपयुक्त क्षारों, क्षार मतलब क्षार कौन होंगे यहाँ पर? लिगेंड। तो लिगेंडों के साथ पाई बंध बना सकते हैं, ठीक है। तो इस सिद्धांत के अनुसार क्या है कि जो मृदु अम्ल होते हैं उनके पास लूजली हेल्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, जिनको ये आसानी से दान कर देते हैं। किसको? जिस लिगेंड से ये बॉन्ड बना रहे हैं उसके खाली कक्ष, उसके साथ पाई बॉन्ड बना सकते हैं। किसकी वजह से? अपने लूजली हेल्ड इलेक्ट्रॉन, अपने पास जो उसके इलेक्ट्रॉन है उनकी वजह से, ठीक है। और यहाँ पर लिख सकते हैं, यहाँ वे लिगेंड, वे लिगेंड प्रयुक्त होते हैं, प्रयुक्त होते हैं जिनमें रिक्त डी कक्षक या रिक्त पाई स्टार कक्षक उपलब्ध होते हैं।
ठीक है, जैसे एग्जाम्पल लें, एग्जाम्पल लें जैसे फॉस्फोरस है, आर्सेनिक है, ठीक है। फॉस्फोरस आर्सेनिक का मतलब ये मेटल नहीं है, ऐसे लिगेंड जिसमें फॉस्फोरस मौजूद है, मतलब जैसे पी आर थ्री एक लिगेंड जिसमें फॉस्फोरस मौजूद है, आर्सेन ए एस आर थ्री जिसमें कौन मौजूद है, आर्सेनिक मौजूद है, ठीक है, आर एस माइनस जिसमें कौन मौजूद है, सल्फर मौजूद है, ठीक है। तो इस तरह के लिगेंड, या फिर कह लो हमारा आई माइनस, ठीक है, तो इस तरह के लिगेंड जिसमें जो डोनर एटम है फॉस्फोरस, आर्सेनिक, इसमें कौन है, सल्फर, आयोडीन, इन सभी के पास क्या होती है, रिक्त डी कक्षक होती हैं। ये ऐसे लिगेंड हैं जिनके पास क्या होती है, रिक्त डी कक्षक होती हैं। तो क्या होता है, पहले ये मेटल को इलेक्ट्रॉन देंगे, उसके बाद मेटल इनके पास रिक्त डी कक्षक है तो मेटल आसानी से अपने जो लूजली हेल्ड इलेक्ट्रॉन है उनको वापस ट्रांसफर कर सकता है इनके किसमें, रिक्त डी कक्षकों में। और अगर सीओ होगा तो सीओ के पास क्या होती है, पाई स्टार, ठीक है। इसके अलावा साथ में कौन होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड, सीओ। सीओ अपवाद में लेते हैं, क्यों अपवाद में लेते हैं, क्योंकि सीओ के पास डी ऑर्बिटल नहीं होती, कार्बन मोनोऑक्साइड के पास डी ऑर्बिटल नहीं है, लेकिन फिर भी ये पाई बॉन्डिंग करता है। क्यों करता है, क्योंकि इसके पास डी भले ही नहीं है लेकिन इसके पास क्या होती है, खाली पाई स्टार होती है, इसलिए ये क्या करता है, बैक पाई बॉन्डिंग करता है। तो कोई एक्सेप्शन वेक्सेप्शन नहीं है भाई, डी नहीं है लेकिन खाली पाई स्टार ऑर्बिटल तो है, खाली ऑर्बिटल होनी चाहिए। तो इस तरह की बॉन्डिंग होती है। तो ये सिद्धांत दिया था पाई बंध सिद्धांत। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि लिगेंडों के पास रिक्त कक्षकों की उपस्थिति, रिक्त कक्षकों की उपस्थिति उपस्थिति पाई बंधन में वृद्धि करती है। ठीक है, इसका मतलब लिगेंडों के पास जो रिक्त डी कक्षक होते हैं उनकी उपस्थिति किसमें वृद्धि करती है, पाई बॉन्डिंग, जो पाई बंधन होता है उसमें क्या करती है, या पाई बंधन, जो पाई बंधन की शक्ति होती है, ठीक है, स्ट्रेंथ होती है, उसमें वृद्धि करती है। यानी जितनी ज़्यादा रिक्त कक्षक होंगी उतनी ज़्यादा पाई बॉन्डिंग होगी, क्योंकि अगर खाली कक्षक है ही नहीं तो मेटल अपने इलेक्ट्रॉन किस में देगा, ठीक है, मेटल अपने इलेक्ट्रॉन किसमें देगा अगर रिक्त डी कक्षक है ही नहीं। तो यहाँ पर जितनी ज़्यादा रिक्त डी कक्षक होंगी पाई बॉन्डिंग की जो टेंडेंसी होगी, जो शक्ति होगी, वो उतनी ही ज़्यादा होगी, ठीक है। तो इस प्रकार ये बोलता है कि जो मृदु मृदु के बीच में, मृदु अम्ल और मृदु क्षार के बीच में जो बॉन्डिंग होती है, इस सिद्धांत के अनुसार वो बॉन्डिंग कैसी होती है, पाई बॉन्डिंग होती है। तो ये इतना सा सिद्धांत है इनका, पाई बॉन्डिंग का सिद्धांत नोट कीजिए। देखते हैं हमारा तीसरा सिद्धांत क्या कहता है।
जो लास्ट बचा हुआ हमारे पास तीसरा सिद्धांत है वो है ड्रैगो वेलेंट सिद्धांत, ड्रेगो वेलेंट सिद्धांत, ठीक है, ड्रेगो वेलेंट थ्योरी। क्या है भाई ये थ्योरी? छोटी सी थ्योरी है, इसमें कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया, इन्होंने भी यही माना कि जो कठोर कठोर के बीच जो रिएक्शन होती है उसमें आयनिक बॉन्ड बनता है, यानी कि वहाँ पर स्थिर वैद्युत आकर्षण बल होता है, और जो मृदु मृदु के बीच बॉन्डिंग होती है वहाँ पर ओवरलैपिंग होती है, अतिव्यापन होता है, इसलिए उनके बीच में जो बॉन्ड होता है वो सहसंयोजक बॉन्ड होता है। तो इन्होंने क्या किया, बस कुछ ही नहीं किया कि अगर आयनिक बॉन्ड बन रहा है, अगर सहसंयोजक बॉन्ड बन रहा है, तो उनकी जो बॉन्ड नियतांक होंगे, जो कॉन्स्टेंट्स होंगे, वो अलग अलग होंगे। तो बस उन्हीं को कम काउंट किया और उनके लिए एक सूत्र दे दिया इंथैल्पी का। जब कोई बॉन्ड बनता है, है ना, इंथैल्पी का सूत्र का मतलब क्या है, जब भी कोई बॉन्ड बनेगा कठोर और मृदु के बीच या मृदु मृदु के बीच या कठोर व कठोर के बीच, जब भी कोई बॉन्ड बनता है उसमें क्या निकलती है, एनर्जी बाहर निकलती है ना। कोई भी बॉन्ड फॉर्म होता है तो उसमें हमेशा एनर्जी बाहर निकलती है, ठीक है। और उसी एनर्जी के कैलकुलेट करने के लिए इन्होंने सूत्र दिया, ठीक है। तो उसी में बताया कि अगर आयनिक करेक्टर ज़्यादा होगा तो वैल्यू ज़्यादा होगी, सहसंयोजक करेक्टर ज़्यादा होगा तो वैल्यू कम होगी। तो इसी कैलकुलेशन के आधार पर इन्होंने अपनी थ्योरी दी, सिर्फ एक थ्योरी के दी, सिर्फ अपना एक सूत्र दिया, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि इस सिद्धांत के अनुसार, इस सिद्धांत के अनुसार अम्ल व क्षार की क्रिया के लिए, इस सिद्धांत के अनुसार अम्ल व क्षार की क्रिया के लिए, क्रिया के लिए किसने, जो हमारे साइंटिस्ट थे, कौन से, ड्रेगो, ड्रेगो ने उत्पाद के संभवन की ऊष्मा के लिए, ऊष्मा के लिए निम्नलिखित सूत्र प्रस्तुत किया, सूत्र प्रस्तुत किया। वही एक सूत्र दिया इन्होंने, किसके लिए, जैसे कठोर कठोर की रिएक्शन हो रही है तो उससे जो प्रोडक्ट बनेगा, प्रोडक्ट बनेगा बॉन्ड बनने से, तो बॉन्ड में कुछ एनर्जी निकलेगी जिसको हम बोलते हैं enthalpy formation, heat of formation या इंथैल्पी, बनने की इंथैल्पी। तो संभवन की ऊष्मा, हिंदी में संभवन की ऊष्मा, तो उसको कैलकुलेट करने के लिए उन्होंने एक सूत्र दिया। क्या दिया भाई, उन्होंने सूत्र दिया कि minus delta H A B यानी अम्ल और क्षार की क्रिया हुई, कोई कंपाउंड बना, कौन सा बना? ए बी जब ये कंपाउंड बनेगा, बॉन्ड बनेगा तो इसमें कुछ एनर्जी बाहर निकलेगी, बाहर निकलेगी इसीलिए साइन कैसा लगा है? माइनस। माइनस साइन का मतलब क्या है? एनर्जी बाहर निकल रही है। तो उसको क्या लिया? डेल्टा एच ए बी, और ये बराबर होता है E A into E B plus C A into C B plus एक कांस्टेंट और जोड़ दिया यहाँ पर डी, ठीक है, एक कांस्टेंट और जोड़ दिया यहाँ पर, सॉरी डी नहीं, एक कांस्टेंट और जोड़ दिया यहाँ पर डब्लू, ठीक है। अब ये E A, E B, C A, C B क्या है? ई ए और ई बी क्या है? मान लो Hard की बात कर रहे हैं, कठोर और कठोर, ठीक है, ये कठोर अम्ल है, ये कठोर क्षार है। कठोर अम्ल और कठोर क्षार के बीच कैसा आकर्षण लग रहा है? वैद्युत आकर्षण बल, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ठीक है। तो यहाँ पर ये ई क्या प्रदर्शित कर रहा है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, विद्युत आकर्षण बल, जिसको हम बोलते हैं वैद्युत आकर्षण बल, स्थिर वैद्युत आकर्षण बल होता है ना, strong electrostatic force of attraction. तो ई ए और ई बी क्या प्रदर्शित कर रहा है? ये प्रदर्शित कर रहा है वैद्युत आकर्षण बल को, ठीक है। सी ए और सी बी क्या प्रदर्शित कर रहा है कि जो बंद होगा वो सहसंयोजक है, और सहसंयोजक होगा तो सहसंयोजक इंग्लिश में क्या बोलते हैं? कोवेलेंट, कोवेलेंट करेक्टर। तो यहाँ पर सी क्या बता रहा है कि ये अम्ल है, ये क्षार है, ये कैसा है? मृदु है, तो इसके बॉन्ड जो बनेगा उसमें कैसा करेक्टर होगा? जो कोवेलेंट करेक्टर, ठीक है। अगर किसी बॉन्ड में आयनिक करेक्टर ज़्यादा होगा, ठीक है, वो उतना ही ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है, कोवेलेंट करेक्टर जितना ज़्यादा उतना ही लेस स्टेबल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने कुछ ऐसा एक सिद्धांत दिया जिसमें हमको क्या कैलकुलेट करनी है, डेल्टा एच ए बी, और इन्होंने बताया कि डेल्टा एच ए बी जितनी ज़्यादा नेगेटिव होगी, यानी जितनी ज़्यादा निकलेगी, ठीक है, कॉम्प्लेक्स उतना ही ज़्यादा क्या होगा? स्टेबल होगा। कॉम्प्लेक्स क्या होगा? उतना ही ज़्यादा स्टेबल। तो यहाँ हम लिख सकते हैं, ये इन्होंने क्या दिया, एक फॉर्मूला दिया, यहाँ हम लिख सकते हैं कि यहाँ जहाँ E A into E B क्या है, जहाँ E A into E B क्या है भाई, संभवन ऊष्मा में वैद्युत स्थैतिक योगदान है, ठीक है, संभवन ऊष्मा में वैद्युत स्थैतिक योगदान है, ठीक है। वहीं पर C A into C B क्या है भाई, सी ए इंटू सी बी कैसा योगदान है, संभवन ऊष्मा में कैसा योगदान है, सह संयोजक योगदान है, ठीक है। यानी कि स्थिर वैद्युत को योगदान कितना है और सहसंयोजक योगदान कितना है वो हमें यहाँ से पता चलता है, E A into B E B and C A into C B. और डब्ल्यू क्या है भाई, डब्ल्यू एक कांस्टेंट है, एक नियतांक है, नियतांक है जिसका मान, जिसका मान ज़ीरो होता है, ठीक है, इसका मान कैसा होता है, शून्य होता है, ठीक है, एक कांस्टेंट है जिसका मान शून्य होता है। तो यहाँ हम लिख सकते हैं कि इस सिद्धांत के अनुसार क्या कहना चाहता है भाई ये इससे, तो इस सिद्धांत के अनुसार, ठीक है, इस सिद्धांत के अनुसार अम्ल तथा क्षार के मध्य बना बंध बना बंध तभी शक्तिशाली होगा शक्तिशाली होगा जब डेल्टा एच का मान उच्च ऋणात्मक प्राप्त होगा, उच्च ऋणात्मक प्राप्त होगा, है ना। तो ये सिद्धांत कहता है कि जो एसिड और बेस हैं, अम्ल और क्षार हैं, उनके बीच में बंध जो बनेगा, जो बंध बनेगा वो शक्तिशाली तभी होगा, उतना स्ट्रॉन्ग तभी होगा जब डेल्टा एच का मान हमको कैसा प्राप्त होगा, नेगेटिव। यानी कि डेल्टा एच की वैल्यू जितनी ज़्यादा नेगेटिव प्राप्त होगी, बॉन्ड उतना ही ज़्यादा क्या होगा, स्ट्रॉन्ग होगा, है ना। और सबसे ज़्यादा नेगेटिव कब प्राप्त होगी, जब बंध के अंदर क्या होंगे, सहसंयोग, वैद्युत, वैद्युत स्थैतिक योगदान क्या होगा, ज़्यादा होगा, है ना। जब वैद्युत स्थैतिक योगदान ज़्यादा होगा, सहसंयोजक योगदान कम होगा, तो वो बॉन्ड कैसा बनेगा, स्ट्रॉन्ग बनेगा, है ना। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि अतः, अतः ई ए इंटू ई बी या कह लें सी ए इंटू सी बी का मान क्या होना चाहिए, अधिक होना चाहिए। क्यों भाई, अगर कठोर कठोर के बीच रिएक्शन होगी तो इसका मान उच्च होगा, मृदु मृदु के बीच रिएक्शन होगी तो इसका मान उच्च होगा, और जब दोनों का मान ही उच्च ऋणात्मक है, ठीक है, दोनों को सम करेंगे तो डेल्टा एच का मान भी क्या प्राप्त होगा भाई, उच्च ऋणात्मक प्राप्त होगा। तो कहने का मतलब है अगर रिएक्शन कठोर और कठोर के बीच हो रही है तो वैल्यू हाई प्राप्त होगी, यानी कि वो स्टेबल होगा, वैल्यू हाई प्राप्त होगी। अगर रिएक्शन मृदु और मृदु के बीच में हो रही है तो वैल्यू हाई प्राप्त होगी, और जब ये वैल्यू हाई प्राप्त होगी तभी तो ये वैल्यू हाई प्राप्त होगी। यानी कि कठोर कठोर की रिएक्शन में जो बॉन्ड बनता है वो बहुत स्ट्रॉन्ग बनता है, मृदु मृदु की रिएक्शन में जो बॉन्ड बनता है वो बहुत स्ट्रॉन्ग बनता है। लेकिन कठोर की मृदु से रिएक्शन कराऊंगी तो जो बॉन्ड बनेगा वो बहुत वीक बनेगा, है ना। वहाँ पर डेल्टा एच की वैल्यू क्या आएगी, कम आएगी। तो मैंने क्या लिखा कि ई ए इंटू ए बी और सी ए इंटू सी बी का मान क्या होना चाहिए, अधिक। यानी कि या तो कठोर कठोर की रिएक्शन होनी चाहिए या फिर मृदु मृदु की रिएक्शन होनी चाहिए, तभी बॉन्ड क्या बनेगा, स्ट्रॉन्ग बनेगा, क्योंकि डेल्टा एच की वैल्यू तभी क्या आएगी, ज़्यादा आएगी। ठीक है, नोट कीजिए, समझ में आया नहीं? चाहे तो आप इस लाइन को नोट भी कर सकते हैं कि जब वैद्युत संयोजक योगदान, कौन सा है ये, सॉरी वैद्युत स्थैतिक योगदान, जब वैद्युत स्थैतिक योगदान ज़्यादा होगा, यानी कि जब रिएक्शन कठोर अम्ल और कठोर क्षार के बीच होगी तो इसकी वैल्यू बहुत हाई होगी, इसकी वैल्यू क्या होगी, ज़्यादा। तो आप लिख सकते हैं कि जब वैद्युत स्थैतिक योगदान अधिक होगा तो ई ए इंटू ई बी का मान क्या होगा, अधिक प्राप्त होगा, है ना। ई ए इंटू ई बी का योगदान जो होगा अधिक प्राप्त होगा। जब क्या होगा, जब सहसंयोजक योगदान ज़्यादा होगा, यानी कि जब रिएक्शन मृदु अम्ल और मृदु क्षार के बीच होगी तो सहसंयोजक योगदान ज़्यादा होगा, और सहसंयोजक योगदान ज़्यादा होगा तो सी ए इंटू सी बी का मान भी क्या होगा, अधिक। और अगर इन दोनों का मान बहुत अधिक प्राप्त हो रहा है तो इसका मान तो डेफिनेटली नेगेटिव में उच्च प्राप्त होगा। इसका मतलब इन दोनों की रिएक्शन में जो बॉन्ड बना है वो स्ट्रांग होगा, और इन दोनों की रिएक्शन में जो बॉन्ड बना है वो स्ट्रांग होगा। तो यही ये थ्योरी है, इतना सा ही ये बात कहती है, ठीक है। ठीक है, लेकिन अगर ऐसी कंडीशन आ जाए कि यदि, यदि अम्ल तथा क्षार में जब रिएक्शन हो रही है अम्ल तथा क्षार की, तो अम्ल तथा क्षार में एक का वैद्युत स्थैतिक योगदान अधिक है तथा दूसरे का, दूसरे का सहसंयोजक, सहसंयोजक योगदान, योगदान अधिक है, तो बंध, तो बंध कमजोर बनेगा। तो बंध कैसा बनेगा, तो जो बंध बनेगा वो कमजोर बनेगा। ठीक है, क्या कहने का मतलब क्या है कि अगर अम्ल और क्षार की जब हम रिएक्शन करा रहे हैं तो एक का तो वैद्युत स्थैतिक योगदान अधिक है, यानी एक तो है कठोर, वैद्युत स्थैतिक योगदान का मतलब क्या है, कठोर, तो एक तो कठोर है और दूसरे का क्या है, सहसंयोजक योगदान अधिक है, मतलब दूसरा क्या है, मृदु है। तो यानी कि रिएक्शन करा रहे हैं कठोर के बीच और मृदु के बीच, तो जब कठोर और मृदु के बीच रिएक्शन होगी तो HSAB कहती है कि वो क्या होता है, अस्थायी होता है, क्योंकि बॉन्ड स्ट्रॉन्ग नहीं होता। तो ये बात ये भी कह रही है कि जब एक का एक स्ट्रांग होगा, स्थैतिक योगदान अधिक होगा, दूसरा कैसा होगा, मृदु होगा, यानी कि सहसंयोजक योगदान अधिक होगा, तो बॉन्ड कैसा बनता है, वीक, कमजोर बनता है। और यही बात तो HSAB कहती है। तो इस तरह से इन तीन सिद्धांतों के साथ हम किसकी व्याख्या कर सकते हैं, हम HSAB की व्याख्या कर सकते हैं, उसको एक्सपेरिमेंटली प्रूफ कर सकते हैं। तो ये तीन सिद्धांत थे, ठीक है, नोट कीजिए जल्दी से। फिर एक लास्ट टॉपिक बचता है, उसे भी कंप्लीट कर लेते हैं हम। एक लास्ट टॉपिक बचता है, उसके बाद ये यूनिट कंप्लीट हो जाएगी। वैसे तो ऑलमोस्ट कंप्लीट है, वो इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक भी नहीं है जो कराने वाले हैं, लेकिन करा देते हैं उसे भी, क्यों छोड़ें, जब पूरी यूनिट कराई है। उसके बाद आपकी ये वाली यूनिट कंप्लीट हो जाएगी, यूनिट फर्स्ट कंप्लीट। इसमें एक ही चैप्टर है जो कि अब आपका पूरा हो जाएगा। जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है अम्ल व क्षारों की प्रबलता। अब हमने कठोरता मृदुता वर्ड का यूज़ नहीं किया है भाई, एक नया वर्ड यूज़ किया है जिसका नाम है प्रबलता। प्रबलता मतलब स्ट्रेंथ, ठीक है। प्रबलता की बात कर रहे हैं हम, ठीक है। और प्रबलता और कठोरता और मृदुता में कोई रिलेशन नहीं है। अगर आप कठोर और मृदु से इसको रिलेट करना चाहेंगे कि आप बोलेंगे कठोर होगा तो वो प्रबल होगा और मृदु होगा तो वो दुर्बल होगा, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है जिसमें यानी कि कठोरता और मृदुता और प्रबलता दो अलग-अलग चीज़ें हैं, ठीक है। इन दोनों का आपस में कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब आप कठोर को प्रबल बोलोगे ऐसा ज़रूरी नहीं है। तो कठोर और मृदु फिर क्या है? कठोर और मृदु सिर्फ एक पैरामीटर है, एक मानक है, एक स्टैंडर्ड है, ठीक है। उसी तरह से प्रबलता भी क्या है, एक मानक है, एक स्टैंडर्ड है। इसका कठोरता और मृदुता से लेना देना नहीं है, इसको इन दोनों को आप मिक्स करके नहीं पढ़ेंगे। ये दो अलग-अलग चीज़ होती हैं, प्रबलता अलग चीज़ है और कठोरता और मृदुता अलग चीज़ है, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं अम्ल व क्षारों की कठोरता व मृदुता का प्रबलता से संबंध नहीं होता है, ठीक है। दोनों ही अपोजिट कॉन्सेप्ट हैं, दोनों ही अलग चीज़ें हैं, अलग चीज़ों को प्रदर्शित कर रहे हैं। प्रबलता एक अलग चीज़ है और कठोरता और मृदुता क्या है, एक अलग चीज़ है। ये हम लिख सकते हैं कठोरता व मृदुता अम्लों व क्षारों के लिए एक मानक है, एक स्टैंडर्ड की तरह यूज करते हैं, मानक है। इसी प्रकार, इसी प्रकार प्रबलता भी एक पैरामीटर यानी कि एक मानक है। जिस तरह से कठोरता और मृदुता एक मानक है, उसी तरह से प्रबलता भी क्या है, एक मानक है, ठीक है। तो यहाँ पर प्रबलता की बात करें, जैसे हम कोई लुईस अम्ल ले रहे हैं और हम बोल रहे हैं कि लुईस अम्ल बहुत ज़्यादा प्रबल है, तो इससे क्या मतलब है? तो इसका मतलब है कि लुईस अम्ल की प्रबलता, लुईस अम्ल की प्रबलता ये है कि वो कितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ आकर्षित करता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि कोई अगर हमारा लुईस अम्ल है, ठीक है, तो लुईस अम्ल की प्रबलता, लुईस अम्ल की प्रबलता उसकी इलेक्ट्रॉनों के प्रति आकर्षण क्षमता द्वारा निर्धारित की जाती है।
मतलब समझे, मतलब अगर हमें किसी अम्ल को प्रबल कहना है कि ये प्रबल अम्ल है, ठीक है, कोई लुईस अम्ल है, लुईस अम्ल क्या होते हैं? लुईस अम्ल वो होते हैं जो इलेक्ट्रॉनों को लेने की प्रवृत्ति रखते हैं ना। तो अगर कोई अम्ल है जिसको इलेक्ट्रॉन लेने हैं, तो अगर हमको इसको प्रबलता में दर्शाना है कि ये प्रबल होगा या दुर्बल होगा, तो ये उस आधार पर बताएंगे कि कितना ज़्यादा इलेक्ट्रॉनों की इसको भूख है, ठीक है। लुईस अम्ल जो उसको कितनी इलेक्ट्रॉनों की भूख है, कितना ज़्यादा वो इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ आकर्षित करेगा, जितना ज़्यादा वो इलेक्ट्रॉनों को अपनी तरफ आकर्षित करेगा उसकी प्रबलता उतनी ही ज़्यादा होगी, और जितना कम आकर्षित करेगा उसकी प्रबलता उतनी ही कम होगी। तो यहाँ पर प्रबलता, अम्लों की प्रबलता से मतलब क्या है? इलेक्ट्रॉनों को अपने प्रति आकर्षण करने की क्षमता। तो और इसका इलेक्ट्रॉनों की आकर्षण क्षमता का कठोरता और मृदुता से कोई लेना देना नहीं है, है ना। इसी तरह से हम कह सकते हैं कि लुईस क्षार, लुईस क्षार की प्रबलता उसके इलेक्ट्रॉनों को दान, दान करने की क्षमता द्वारा निर्धारित होती है, निर्धारित होती है। भाई जैसे अम्ल का काम है, लुईस अम्ल का काम क्या है? इलेक्ट्रॉनों को लेना, वैसे ही लुईस क्षार का काम क्या होता है? इलेक्ट्रॉनों को देना। और कोई क्षार जितनी आसानी से इलेक्ट्रॉन दे देगा वो उतना ही प्रबल क्षार होगा, है ना। क्षार का काम क्या है? इलेक्ट्रॉनों को देना, और जो जितनी आसानी से देगा वो उतना ही ज़्यादा प्रबल होगा, और जो जितनी मुश्किल से देगा वो उतना ही ज़्यादा क्या होगा? दुर्बल होगा, ठीक है। तो इस तरह से जो हमें अम्ल की प्रबलता बताते हैं वो इलेक्ट्रॉनों के प्रति उसकी आकर्षण क्षमता द्वारा निर्धारित की जाती है, ठीक है। और इसी प्रकार लुईस क्षार की प्रबलता जो है उसके इलेक्ट्रॉनों को दान करने की क्षमता द्वारा निर्धारित की जाती है, ठीक है। तो इसका कठोरता और मृदुता से कोई लेना देना नहीं है। और यहाँ पर हम लिख सकते हैं तीसरा पॉइंट कि अम्लों व क्षारों की प्रबलता को Z square upon are के अनुपात द्वारा, अनुपात द्वारा या ऑक्सो अम्लों द्वारा, ऑक्सो अम्लों द्वारा प्रदर्शित, प्रदर्शित किया जा सकता है। ऑक्सो अम्लों द्वारा, या ऐसे करो, ऑक्सो अम्लों द्वारा प्रबलता को ऑक्सो अम्लों द्वारा निर्धारित किया जा सकता है, निर्धारित किया जा सकता है। यानी कि अगर हमको उनकी प्रबलता और उनकी प्रबलता को अगर अम्ल और क्षार हैं उनकी प्रबलता को हमको क्या करना है, निर्धारित करना है, तो किस आधार पर करेंगे? या तो हम जेड स्क्वायर अपॉन are का अनुपात निकालेंगे, या तो फिर हम क्या निकालेंगे, ऑक्सो अम्लों द्वारा निर्धारित करेंगे। भाई ये जेड स्क्वायर अपॉन are क्या है, यहाँ पर जेड बराबर होता है आवेश, जेड बराबर क्या है, आवेश कितना है, ठीक है। आर क्या है भाई, आर क्या होती है, आर तो हम सभी जानते हैं, आर क्या होती है, त्रिज्या होती है, आयनिक त्रिज्या, इसकी वैल्यू जितनी ज़्यादा प्राप्त होगी, है ना, तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि जेड स्क्वायर अपॉन are के अनुपात, जब हम इनका अनुपात निकालेंगे तो अनुपात के मान, अनुपात के मान जितने अधिक होंगे, जितने अधिक होते हैं या जितने अधिक होंगे, अम्लीयता, अम्लीयता व क्षारीयता भी उतनी ही अधिक होगी, उतनी ही अधिक होगी। ठीक है, यानी जेड स्क्वायर अपॉन are से निकालना है तो जेड स्क्वायर अपॉन are की वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी, है ना, जितनी ज़्यादा वैल्यू प्राप्त होगी उसकी अम्लीयता, अगर हम किसी अम्ल के लिए निकाल रहे हैं जेड स्क्वायर अपॉन are तो जितनी ज़्यादा वैल्यू प्राप्त होगी वो उतना ही ज़्यादा प्रबल होगा। ठीक है, अगर किसी क्षार के लिए निकाल रहे हैं जेड स्क्वायर अपॉन are तो जितनी ज़्यादा प्रबल वैल्यू, जितनी ज़्यादा वैल्यू प्राप्त होगी वो उतना ही ज़्यादा प्रबल क्या होगा, क्षार होगा। ठीक है, तो इस प्रकार हम कह सकते हैं, इस प्रकार, इस प्रकार कहा जा सकता है, कहा जा सकता है कि प्रबल अम्ल प्रबल क्षार से जुड़ने की प्रवृत्ति रखता है। ठीक है, तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि प्रबल अम्ल क्या करता है, प्रबल क्षार से जुड़ने की प्रवृत्ति रखता है। प्रबल अम्ल किससे जुड़ना चाहेगा, प्रबल क्षार। जैसे कठोर कठोर से, मृदु मृदु से जुड़ना चाहता है, वैसे ही प्रबलता भी एक पैरामीटर है। एक प्रबलता को भी हम पैरामीटर के तौर पर ले सकते हैं। और यहाँ पर हम देख सकते हैं अगर हमारे पास कोई प्रबल अम्ल है तो वो किसके साथ बॉन्ड बनाना चाहेगा, प्रबल क्षार के साथ। ठीक है, यानी कि प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार के बीच जो बॉन्ड बनेगा वो स्ट्रॉन्ग बनेगा, है ना। जो प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षार के बीच जो बॉन्ड बनेगा वो वीक बनेगा। नोट कीजिए भाई, इतना सा है ये सिद्धांत अम्ल और क्षारों की प्रबलता। ठीक है, कि प्रबल अम्ल प्रबल क्षार से जुड़ने की प्रवृत्ति रखेगा और जो प्रबलता होती है उसका कठोरता और मृदुता से कोई लेना देना नहीं है, है ना। कहने का मतलब है कि अगर कोई कठोर अम्ल है, ज़रूरी नहीं वो प्रबल अम्ल हो, ठीक है, कठोर हो सकता है लेकिन प्रबल हो ये ज़रूरी नहीं। ऐसे कोई क्षार है तो कठोर हो सकता है वो, लेकिन ज़रूरी नहीं कि प्रबल क्षार हो। एग्जाम्पल से समझें तो पहले इतना नोट कीजिए, फिर एक कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल ये है हमारे पास तीन क्षार दे दिया भाई तुमको, एफ माइनस है, एक है ओ एच माइनस है, एक है ओ टू माइनस है। अब तुमसे बोला है कि पहले ये बताओ कठोर कौन है और मृदु कौन है। तो हम भाई जानते हैं इसमें फ्लोरीन है, इसमें ऑक्सीजन है, इसमें भी ऑक्सीजन है, दोनों ही विद्युत ऋणात्मक हैं, और जो जितने ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक होता है वो सभी क्या कहलाते हैं कठोर। ये भी कठोर है, ये भी कठोर है और ये भी कठोर है। कठोर तो तीनों ही है, जिसमें सबसे ज़्यादा कठोर कौन होगा? फ्लोरीन, क्योंकि इसकी विद्युत ऋणात्मकता सबसे ज़्यादा होती है। ठीक है, तीनों ही कठोर हैं लेकिन फ्लोरीन सबसे ज़्यादा है। तो लेकिन फ्लोरीन सबसे ज़्यादा कठोर है तो क्या इसकी प्रबलता भी सबसे ज़्यादा होगी? नहीं भाई, प्रबलता का ऑर्डर ये होता है, कठोर तो तीनों ही है लेकिन ऑर्डर क्या होता है? ये है प्रबलता का क्रम, प्रबलता का क्रम, यानी कि F माइनस से ज़्यादा प्रबल कौन होता है? ओ एच माइनस, है ना। अगर क्षारीय प्रवृत्ति देखी जाए, क्षारीय प्रवृत्ति क्या होती है? इलेक्ट्रॉनों को त्यागने की प्रवृत्ति। अभी बताई थी किसी क्षार का मतलब, क्षार की प्रबलता से क्या मतलब है कि वो इलेक्ट्रॉनों को कितनी आसानी से दे देता है। अगर फ्लोरीन की बात करें, प्रबल विद्युत ऋणात्मक है, कठोर है, लेकिन प्रबल विद्युत ऋणात्मक होने की वजह से ये इलेक्ट्रॉन खोना तो नहीं चाहेगा, है ना, इलेक्ट्रॉन आसानी से देना नहीं चाहेगा, क्योंकि जो विद्युत ऋणात्मक एटम होते हैं उनको इलेक्ट्रॉनों से बहुत प्यार होता है, वो इलेक्ट्रॉनों को अपने से दूर जाने नहीं दे सकते। तो फ्लोरीन तो सबसे ज़्यादा विद्युत ऋणात्मक है, तो ये तो इलेक्ट्रॉन आसानी से देगा ही नहीं, दूर जाने ही नहीं देगा, और दूर जाने नहीं देगा तो इसकी प्रबलता क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी, यानी कि आसानी से इलेक्ट्रॉन देगा नहीं, प्रबल क्षार नहीं होगा। तो इससे प्रबल क्षार कौन है? ओ एच माइनस, और ओ एच माइनस से भी ज़्यादा प्रबल क्षार कौन है? ओ टू माइनस, यानी ओ टू माइनस ऐसा है जो सबसे आसानी से इलेक्ट्रॉन दे देगा। तो यह जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो कि कठोरता और प्रबलता, तो इससे प्रदर्शित होता है कि कठोरता और प्रबलता और सॉरी कठोरता और मृदुता और प्रबलता दो अलग-अलग चीज़ें होती हैं, आपस में रिलेटेड नहीं होती। इस एग्जाम्पल से आपको ये बात प्रदर्शित हो जाती है। ठीक है, यहाँ पर आप लिख भी सकते हो कि जो ओ एच माइनस होता है, O H minus F minus की तुलना में, तुलना में ten to the power thirteen गुना प्रबल होता है, प्रबल क्षार होता है, यहाँ पर क्षार होता है। इसका मतलब O H minus F minus की तुलना में ज़्यादा आसानी से इलेक्ट्रॉन दे सकता है, भले ही कठोर एफ माइनस कितना भी हो, एफ माइनस चाहे कितना भी कठोर क्यों ना हो, लेकिन वो उसकी प्रबलता का पैरामीटर नहीं हो सकता। कठोर होना उसकी प्रबलता के लिए ज़रूरी नहीं है, प्रबलता तो वो होती है जो इलेक्ट्रॉन आसानी से दे दे क्षार। ठीक है, तो यहाँ पर हम इस एग्जाम्पल से आप ये बात तो समझ गए होंगे कि कठोरता, मृदुता और प्रबलता दो अलग-अलग चीज़ें हैं, इनको आपस में कनेक्ट नहीं करना है, इनको एक दूसरे से इंटर रिलेट नहीं करना है। एक एग्जाम्पल से भी समझा सकते हैं, जैसे कि हम C S three H G S O three minus, ठीक है, इसकी रिएक्शन हो रही है O H two O H minus ठीक है? ये रिएक्शन फॉरवर्ड डायरेक्शन में हो रही है। दोनों डायरेक्शन में हो रही है, फॉरवर्ड भी हो रही है और बैकवर्ड भी हो रही है। एक तरफ़ बन रहा है, एक तरफ़ क्या बन रहा है, ये दोनों रिएक्ट करके C H three H G और यहाँ पर ओ एच जुड़ रहा है इस कॉम्प्लेक्स में और दूसरा कॉम्प्लेक्स बन रहा है H two O S O three minus. ये रिएक्शन हो रही है। अगर इस रिएक्शन को कठोर और मृदु के कॉन्सेप्ट से देखा जाए तो ये रिएक्शन कभी भी आगे की डायरेक्शन में पॉसिबल होनी ही नहीं चाहिए, ठीक है। अगर कठोर और मृदु HSAB वाला सिद्धांत लगाएँगे कि कठोर कठोर के साथ रिएक्ट करना चाहता है, मृदु मृदु के साथ रिएक्ट करना चाहता है, तो कभी भी इस रिएक्शन को एक्सप्लेन नहीं कर पाएँगे। क्यों नहीं कर पाएँगे? क्योंकि भाई ये वाला जो पार्ट है कार्बन एच जी दोनों ही क्या होते हैं, मृदु सॉफ्ट होते हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर बात करें S O three, S O three क्या होता है, एक सीमावर्ती होता है, सीमा रेखा, सीमा रेखा। चलो सीमा रेखा वाला क्षार है तो ये तो कठोर मृदु के साथ भी रिएक्ट कर सकता है, कठोर के साथ भी रिएक्ट कर सकता है, यहाँ तो चलता है, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ की बात करें, कौन है एच टू, एच टू में कौन होता है, ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन कैसा होता है भाई, कठोर। यहाँ भी क्या है, ओ एच माइनस में कौन है, ऑक्सीजन, और ये भी क्या होता है, कठोर, ठीक है। अभी ये रिएक्शन स्टेबल है क्योंकि मृदु की सीमा रेखा के साथ हो रही है, और सीमा रेखा तो सबके साथ बॉन्ड बना सकता है, कठोर के साथ भी मृदु के साथ भी, तो ये भी कैसा होगा, स्टेबल होगा। HSAB के अनुसार देख रहे हैं अभी हम, किसके अनुसार, HSAB के अनुसार ये भी स्टेबल होगा और ये भी क्या होगा, स्टेबल होगा, क्योंकि कठोर कठोर के रिएक्शन से बना है HSAB के अनुसार, ठीक है। अगर इसकी बात करें तो ये क्या है, सॉफ्ट है, और OH क्या होता है भाई, हार्ड, तो ये कैसा होना चाहिए, अनस्टेबल। क्या होना चाहिए, अनस्टेबल होना चाहिए। ऐसे ये भी क्या होना चाहिए, ये अनस्टेबल होना चाहिए। इसका मतलब अगर हम HSAB के अकॉर्डिंग देखें तो ये रिएक्शन कभी भी फॉरवर्ड डायरेक्शन में नहीं प्रोसीड होगी, है ना। HSAB के अनुसार कभी भी ये आगे की दिशा में संपन्न नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आगे की दिशा में संपन्न होगी तो अनस्टेबल प्रोडक्ट बनेगा, और ऐसा रिएक्शन पॉसिबल ही क्यों होगा जिसमें कोई प्रोडक्ट अनस्टेबल बन रहा है, तो इसका मतलब होनी नहीं चाहिए। जबकि ये रिएक्शन होती है, और इस रिएक्शन के लिए जो यहाँ पर इक्विलिब्रियम बन रहा है ना, तो इक्विलिब्रियम कांस्टेंट यानी के की वैल्यू बहुत हाई प्राप्त होती है, इसका मतलब ये रिएक्शन होती है और फॉरवर्ड डायरेक्शन में होती है, सामने की तरफ ये प्रोडक्ट बनता है। तो इस रिएक्शन को हम किससे बताते हैं, प्रबलता से एक्सप्लेन कर सकते हैं, HSAB के अनुसार एक्सप्लेन नहीं कर सकते। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि HSAB के अनुसार यह अभिक्रिया अग्र दिशा में, अग्र दिशा में संपन्न नहीं होनी चाहिए, होनी चाहिए, जबकि, जबकि वास्तव में, वास्तव में यह अभिक्रिया अग्र दिशा में संपन्न होती है, संपन्न होती है। अतः, अतः इस अभिक्रिया की व्याख्या, इस अभिक्रिया की व्याख्या HSAB के अनुसार नहीं हो सकती, नहीं हो सकती है, बल्कि, बल्कि इसकी व्याख्या प्रबलता के आधार पर की जाती है, प्रबलता के आधार पर की जाती है, प्रबलता के आधार पर की जाती है। क्योंकि हम जानते हैं ओ एच माइनस अभी अभी हमने देखा है, ओ एच माइनस क्या होता है, एक प्रबल क्षार है। कैसा है, इसके इलेक्ट्रॉन त्याग देने की प्रवृत्ति क्या है, यानी इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रवृत्ति क्या है, बहुत ज़्यादा, ये बहुत आसानी से इलेक्ट्रॉन दे सकता है। तो ये प्रबल क्षार है, इसीलिए ये क्या कर देता है, इस सीमावर्ती क्षार को प्रतिस्थापित कर देता है और ये प्रोडक्ट बनाता है, और ये जो प्रोडक्ट बनता है ये स्टेबल होता है, ठीक है, इसलिए ये रिएक्शन हो रही है, ठीक है, तो इसलिए ये रिएक्शन हो रही है। प्रबलता के आधार पर एक्सप्लेन कर सकते हैं, लेकिन HSAB से एक्सप्लेन करेंगे तो कभी नहीं कर पाएंगे। तो ये भी प्रूफ करती है कि HSAB जो हमारा कठोर और मृदु का जो कॉन्सेप्ट है वो एक अलग कॉन्सेप्ट है और प्रबलता एक अलग कॉन्सेप्ट है, कभी भी इन दोनों को मिक्स मत कीजिएगा, ठीक है। तो इसलिए मेरी तरफ से तो ये यूनिट होती है एंड। अब इस यूनिट के अंदर कुछ भी बाकी नहीं रह गया, जितने भी टॉपिक्स आपके एग्जाम में आ सकते थे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे, वो मैंने सारे करा दिए हैं, इससे ज़्यादा इस इस टॉपिक के अंदर कुछ है नहीं। तो ये यूनिट होती है यहाँ पर समाप्त। Thank you.